कैसे हो दोस्तों? TechAt62 में आपका स्वागत है। इस वीडियो में DC to DC buck converter step down module LM2596 की मदद से मोबाइल चार्जर, लिथियम आयन 18650 बैटरी या मोबाइल की बैटरी यूज़ करके हम wall clock को चलाएंगे। ये LM2596 DC to DC buck converter step down module है। इसमें हम 3 वोल्ट से 40 वोल्ट तक का DC volt input कर सकते हैं और इस पोटेंशियोमीटर से DC 1.25 volt से 35 वोल्ट तक का आउटपुट ले सकते हैं। ये स्टेप डाउन मॉड्यूल है, इसलिए जितने वोल्ट इनपुट करेंगे उससे ज़्यादा आउटपुट वोल्ट नहीं मिलेगा। ये मॉड्यूल 3 एम्पियर तक की करंट पर काम कर सकता है। 2 एम्पियर से ज़्यादा करंट पर heat sink की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ये मुझे ऑनलाइन इक्यासी रुपये में पड़ा है। लोकल मार्केट में सस्ता मिल सकता है। इसके इन और आउट में पॉजिटिव के लिए वाइट और नेगेटिव के लिए ब्लैक वायर सोल्डर कर दिए हैं। अब हम मोबाइल चार्जर का पॉजिटिव इन के पॉजिटिव के साथ और नेगेटिव इन के नेगेटिव के साथ जोड़ेंगे। मोबाइल चार्जर को मैंने मॉड्यूल के इन में जोड़ दिया है। अब कितने वोल्ट इन हो रहे हैं वो देखते हैं। यहाँ 5.26 वोल्ट मिल रहा है। मैंने आउटपुट के साथ मल्टीमीटर ज्वाइंट कर दिया है। देखिए यहाँ इन में 5.26 वोल्ट आ रहा है और 1.48 वोल्ट आउट हो रहा है। अब हम ये पोटेंशियोमीटर से इसे चेंज करेंगे। जैसे जैसे मैं स्क्रू को एंटी क्लॉकवाइज घुमाता जाऊंगा वोल्टेज कम होते जाएंगे और जैसे जैसे मैं क्लॉकवाइज घुमाता जाऊंगा वोल्टेज बढ़ते जाएंगे। ये 1.5 वोल्ट हो गया, जिसे आप एक सेल के साधन में यूज़ कर सकते हैं। ये 3 वोल्ट है, जिसे आप 2 सेल के साधन में यूज़ कर सकते हैं। और ये हो गया 4.5, जिसे आप 3 सेल का साधन चला सकते हो। ये मैक्सिमम हो गया, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। इस तरह आप वोल्टेज बढ़ा या घटा सकते हैं। अब मोबाइल चार्जर की जगह ये लिथियम आयन बैटरी लगा के देखते हैं। पहले वोल्टेज चेक करेंगे। ये 4.06 वोल्ट है। इसे हम मॉड्यूल के इन पर लगाएंगे। लिथियम आयन बैटरी को मॉड्यूल के इन के साथ जोड़ दिया है। यहाँ 3.46 वोल्ट आउट हो रहा है। इसे घटाने के लिए ये स्क्रू को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है।
ज़्यादा से ज़्यादा हम 1.25 volt तक घटा सकते हैं। अब हम मोबाइल की इस बैटरी से wall clock को चलाएंगे। ये 950 mAh की बैटरी है। आप इसकी जगह ये बैटरी भी यूज़ कर सकते हैं। ये 2500 mAh की है, जो इससे ढाई गुना ज़्यादा चलेगी। लेकिन मैं इसी बैटरी से घड़ी चला के देखना चाहता हूँ कि ये कितना चलेगी। ये दोनों बैटरी ख़त्म होने पर हम रिचार्ज कर सकते हैं। तो पहले मैं बैटरी को मॉड्यूल के साथ सोल्डर कर देता हूँ और डेढ़ वोल्ट सेट कर देता हूँ। उसके बाद इसे घड़ी में लगाएंगे। देखिए, मैंने बैटरी को मॉड्यूल के साथ जोड़ दिया है और ये डेढ़ वोल्ट सेट कर दिया है। अब इसे हम इस घड़ी में लगाएंगे। यहाँ पॉजिटिव लगेगा और यहाँ नेगेटिव लगेगा। देखिए, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वायर लगा दिए हैं। ये बराबर चल रही है। अब ये कवर लगा देंगे। अब इसे और इसे डबल साइड टेप से चिपका देते हैं। दोनों को मैंने चिपका दिया है। आज 25 फरवरी 2022 को चालू किया है। अब देखते हैं कि ये कितना चलेगी। इस स्टेप डाउन बक कन्वर्टर से आप डीसी 1.25 volt से लेके 35 volt तक के चलने वाले बैटरी ऑपरेटेड साधनों को चला सकते हैं, जैसे कि wall clock, table clock, remote control, gas geyser, बच्चों के खिलौने वगैरह बहुत सारी चीज़ें। दोस्तों, इस एक मॉड्यूल की कीमत में हम लगभग चार डबल ए साइज़ के सेल खरीद सकते हैं। तो घड़ी जैसे बहुत कम करंट यूज़ करने वाली चीज़ें इससे चलाना मेरे हिसाब से फाइनेंशियली वायबल यानी कि आर्थिक रूप से व्यवहार्य नहीं है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।